दोस्तों, बहुत बार हम अपने wifi का password भूल जाते हैं, जबकि wifi हमारे computer सिस्टम में कनेक्ट होता है और हम internet यूज़ भी कर रहे होते हैं, क्योंकि जैसे ही हम अपने computer सिस्टम को ओपन करते हैं, wifi ऑटो कनेक्ट होने के कारण हमारे सिस्टम पे ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है और हमें password डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन किसी दूसरे डिवाइस में wifi से internet चलाने के लिए या किसी दूसरे computer को उस wifi से कनेक्ट करने के लिए हमारे पास wifi का password होना ज़रूरी होता है, तभी हम उस डिवाइस में internet का यूज़ कर सकते हैं या internet को कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने wifi का password जान पाएंगे, या यूं कहिए कि आपको आपके wifi का password दिख जाएगा।
तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेंद्र कुकरेती और एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका टैली टेक्निकल चैनल पर।
तो दोस्तों, कनेक्ट wifi का password जानने के लिए दो तरीके हैं। जो पहला जो तरीका है दोस्तों वो है कमांड प्रॉम्प्ट। कमांड प्रॉम्प्ट की मदद से आप अपने wifi का password जान सकते हैं। दूसरा जो तरीका है दोस्तों वो है वायरलेस प्रॉपर्टी। तो यहाँ पर दोनों तरीके बहुत ही आसान हैं। तो यहाँ पर हम पहले बात करते हैं कमांड प्रॉम्प्ट की मदद से हम wifi का password कैसे जान सकते हैं। तो दोस्तों, कमांड प्रॉम्प्ट पे जाने के लिए आपको यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे रन आपने टाइप कर देना है और उसके बाद रन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपने CMD टाइप कर देना है। अब ये स्मॉल में करेंगे या कैप्स में करेंगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो उसके बाद आप इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे आपके पास CMD की कमांड ओपन हो जाती है। अब यहाँ पे आपने एक कमांड टाइप करनी है। अब कमांड क्या है, वो है NETSH। उसके बाद आपने स्पेस देना है, उसके बाद लिखना है WLAN, उसके बाद फिर स्पेस देना है, उसके बाद आपने लिखना है शो SHOW, उसके बाद एक स्पेस और देना है, फिर लिखना है profile PROFILE, फिर स्पेस देना है, फिर लिखना है नेम। इतना लिखने के बाद आपने यहाँ पे is equal to का साइन लगा देना है और उसके बाद आपने यहाँ पे अपने wifi का नेम देना है। अब wifi का नेम कैसे जानना है, ये देखिए जो आपका ये wifi का आइकन बन के यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ पे आपको आपके wifi का नेम दिखेगा। जैसे कि मेरा दिख रहा है टेक सपोर्ट, तो यहाँ पे मुझे ये टेक सपोर्ट wifi का नेम डाल देना है। तो TECHSUPPORT ये मैंने डाल दिया। उसके बाद हमें यहाँ पे एक स्पेस और देना है और यहाँ पे हमें लिखना है की ई वाई की, उसके बाद फिर is equal to का हमें यहाँ पे साइन देना है और यहाँ पे लिखना है clear, C L E A R, बस इतना आपने लिखना है और इसको जैसे ही आप एंटर करेंगे तो अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। तो थोड़ा सा आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपने जाना है सिक्योरिटी सेटिंग में। तो ये सिक्योरिटी सेटिंग है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारे internet का हमारा नेम है, टेक सपोर्ट हो गया, और उसके बाद ये की कंटेंट में ये हमारा पासवर्ड हो गया। तो जो भी यहाँ पे लिख के आ रहा है ये आपका पासवर्ड है। तो ये तो था कि सीएमडी की मदद से आप अपने पासवर्ड को कैसे जान सकते हैं। अब दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ, वायरलेस प्रॉपर्टी की मदद से हमें कैसे वाईफाई के पासवर्ड को जानना है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे अपने internet आइकन पे राइट क्लिक करना है और उसके बाद open network and internet setting पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे इस तरह की विंडो आपके पास आ जाएगी और यहाँ पे आपने क्लिक करना है वाईफाई पे, और वाईफाई पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपने यहाँ पे चेंज एडॉप्टर ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये आपके पास नेटवर्क कनेक्शन का ये विंडो आपके पास यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो ये जो ऑप्शन है ये आपको कंट्रोल पैनल से भी मिल सकते हैं, लेकिन ये आसान तरीका है यहाँ पे जाने का। तो यहाँ पे मैं इस पे वाईफाई पे क्लिक कर देता हूँ आइकन पे। उसके बाद हमें यहाँ पे क्लिक करना है वायरलेस प्रॉपर्टी और उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी पे क्लिक करना है और यहाँ पे शो कैरेक्टर्स आ रहा है तो यहाँ पे हमें इस पे क्लिक कर देना है। तो ये देखिए ये हमारा पासवर्ड है जो कि हमें सीएमडी में भी दिखा रहा था। तो इस तरह से आप अपने कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड जान सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।